Power Education Point channel में आप सभी का स्वागत है। तो आज हम लोग देखेंगे यूपी बोर्ड क्लास टेंथ का हिंदी का मॉडल पेपर। बहुत ही महत्वपूर्ण है पेपर की दृष्टि से। सन 2021-22 का ये upmsp जो बोर्ड की तरफ से मॉडल पेपर आया जाता है वे है मॉडल पेपर। तो इसमें आपको देखिए हिंदी में पहले समय तीन घंटे पंद्रह मिनट दिए गए हैं, पूर्णांक आपको सत्तर नंबर का दिया गया है। नोट में कुछ दिया है, प्रारंभ के पंद्रह मिनट परीक्षार्थियों को प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए निर्धारित है। प्रश्न एक का क, तो यहाँ पे देखिए निम्नलिखित में से कोई एक कथन सही है उसे पहचान कर लिखिए। जैसे पहला ऑप्शन है सरस्वती पत्रिका का संपादक महादेवी वर्मा थी। दूसरा है क्या भूलूं क्या याद करूं हरिवंश राय बच्चन की आत्मकथा है। तीसरा ऑप्शन है रामविलास शर्मा कवि के रूप में प्रसिद्ध हैं। और चौथा है मैला आंचल कहानी विधा की रचना है। प्रश्न एक का ख, रस मीमांसा किसकी आलोचना कृति है? तो इसमें पहला ऑप्शन है रामचंद्र शुक्ल, दूसरा महावीर प्रसाद द्विवेदी, तीसरा रागेय राघव और चौथा ऑप्शन है आपका केदारनाथ सिंह। ख पहला का ग है निम्नलिखित में से किसी एक का रचना की लेखक का नाम लिखिए। पहला है अथाह सागर, दूसरा है अर्ध नारीश्वर, तीसरा है मेरी असफलताएं, चौथा है लहरों के राजहंस। पहला का घ, गेहूं और गुलाब किसकी रचना है? पहला रामवृक्ष बेनीपुरी, दूसरा राम महादेवी वर्मा और तीसरा रामविलास शर्मा, चौथा है प्रेमचंद। अंग देखते हैं पहला का, त्याग पत्र किस विधा की रचना है? पहला है उपन्यास और दूसरा है कहानी। सेकंड पेज पे चलते हैं, तीसरा उसी का पहला का अंग का कुछ ऑप्शन है, तीसरा नाटक और चौथा है एकांकी। प्रश्न दो में देखते हैं रीति मुक्त लेख, रीति मुक्त धारा की किन्हीं दो कवियों का नाम लिखिए। तो पहला, दूसरा का क है रीति क आप लोग देख चुके हैं, ख देखते हैं दूसरा का ख, छायावाद की दो प्रवृत्तियों का उल्लेख की, कीजिए। और दूसरा का ग है उत्तरायण, उत्तरायण कृति के रचनाकार का नाम लिखिए। ये पद से है क्वेश्चन। प्रश्न तीन देखते हैं, यहाँ पे दिया गया है निम्नलिखित गद्यांशों में से किसी एक नीचे के, के एक के नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो क दिया है, इसमें देखते हैं भिन्न भिन्न धर्मों को मानने वाला वाले भी जो सारी दुनिया के सभी देशों में बसे हुए हैं, यहाँ भी थोड़ी थोड़ी यहाँ होगा थोड़ी बहुत संख्या में पाए जाते हैं। और जिस तरह यहाँ की बोलियाँ बोलियों की गिनती आसान नहीं है, उसी तरह यहाँ भिन्न भिन्न धर्मों के संप्रदायों की भी गिनती आसान नहीं है। इन विभिन्नताओं को देखकर यदि अपरिचित आदमी घबराकर कह उठे कि यह एक देश नहीं अनेक देशों का समूह है, यह एक जाति नहीं अनेक जातियों का समूह है, तो इसमें कोई आश्चर्य नहीं है। पहला ऑप्शन, पहला इसमें प्रश्न दिया है, उपयुक्त गद्यांश का संदर्भ लिखिए। दूसरा, रेखांकित अंशों की व्याख्या कीजिए। और तीसरा है, उपयुक्त गद्यांश में भारत की बोलियों एवं संप्रदायों के संबंध के लेखक द्वारा क्या बताया गया है। अथवा करके एक और आपको गद्यांश दिया है, इसमें से भी प्रश्न उत्तर पूछे हैं कुछ। तो पहले पहाड़ काटकर उसे खोखला कर दिया गया, फिर उसमें सुंदर भवन बना लिए गए, जहां खंभों पर उभारी मूर्तें विहंस उठी, भीतर की दीवारें और छतें रगड़कर चिकनी कर ली गई और तब उसकी जमीन पर चित्रों की एक दुनिया ही वहां वसा दी गई। पहले पलस्तर लगाकर आचार्यों ने उन पर उन पर लहराती रेखाओं में चित्रों की काया सिरज दी, फिर उनके चेले कलावंतों ने उनमें रंग भरकर प्राण फूंक दिए। फिर तो दीवार उम, उमग उठी, पहाड़ पुलकित हो उठे। पहला है उपयुक्त गद्यांश का संदर्भ लिखिए। दूसरा है रेखांकित अंशों की व्याख्या कीजिए। तीसरा इसमें प्रश्न है, पहाड़ों को किस प्रकार जीवंत बनाया गया। प्रश्न चार देखते हैं, निम्नलिखित पद्यांशों में से किसी एक का संदर्भ व्याख्या कीजिए तथा काव्य सौंदर्य स्पष्ट कीजिए। तो यहाँ पे दिया है क, निर्भय स्वागत करो मृत्यु का, मृत्यु एक है विश्राम स्थल, जीव जहाँ से फिर चलता है धारण कर नवजीवन मंडल। मृत्यु एक सरिता है जिसमें श्रम से कातर जीव नहाकर फिर नूतन धारण करता है काया रूपी वस्त्र बहाकर। अथवा एक करके और एक आपको पद्यांश में दिया है, सुनी सुंदर वैन सुधा रससाने, सयानी है जानकी जानी भली, तिरछे करी नैन दय सैन तिन्हे समुझाई, कछु मुस्काय चली, तुलसी तेहि अवसर सोहे सवे, अवलोकित लोचन लाहु अली, अनुराग तड़ाग में भानु उदय बिगसी, मनो मंजुल कजकली। प्रश्न पाँच देखते हैं, निम्नलिखित में से किसी एक लेखक का जीवन परिचय देते हुए उनकी किसी एक रचना का उल्लेख कीजिए। पांचवा का पहला है, आ, पहला आपको जीवन परिचय लिखना है आचार्य रामचंद्र शुक्ल का, या करके आप दूसरा लिख सकते हैं डॉक्टर भगवत शरण उपाध्याय, तीसरा जयशंकर प्रसाद जी का लिख सकते हैं जीवन परिचय। जिसको आपको याद होगा उसी का जीवन परिचय और उनकी कृतियाँ की रचना उनकी रचना भी लिखना है। पांचवा का ख है, निम्नलिखित कवियों में से किसी एक कवि का जीवन परिचय दीजिए तथा उनकी किसी एक रचना का नाम लिखिए। तो यहाँ पे दिया गया है पद में से पहला है मैथिली शरण गुप्त, दूसरा महादेवी वर्मा, तीसरा सूरदास। प्रश्न छह, निम्नलिखित में से किसी एक का संदर्भ सहित हिंदी अनुवाद कीजिए। तो यहाँ पे प्रश्न छह में आपको अनुवाद करने के लिए दिया है संस्कृत का। तो मानव जीवनस्य संस्करणम संस्कृति अस्माकं पूर्वजना मानव जीवनं संस्कृतु महानता प्रत्यनतम अकुर्वनं ते अस्माकं जीवनस्य संस्करणाय यान आचरण विचारन च अदृश्यन तत् सर्वम अस्माकं संस्कृते। अथवा करके एक दिया है, मान हित्वा प्रियो भवति, क्रोध हित्वा न शोचति। और दिया इसी की लाइन हम्म, छठवां का, कामम हित्वार्थान भवति लोभ हित्वा सुखी भवेत। प्रश्न सात का क देखते हैं, अपनी पाठ्य पुस्तक से कठ्यंत कठ्यस्थ किया हुआ कोई एक श्लोक लिखिए जो इस प्रश्न पत्र में न आया हो। आपको दो लाइन की पद से आपको श्लोक याद करना रहता है। बहुत बच्चों को ये भी नहीं मालूम है कि संस्कृत से पद या श्लोक याद किया जाता है कि प, गद्य पद से, ठीक है। तो आपको पद से लिखना है, दो लाइन का श्लोक लिखना है आपको, जितना याद करे हो उतना लिखें, लेकिन मैक्सिमम आपको दो लाइन ही लिखना रहता है। सातवां का ख देखते हैं, निम्नलिखित प्रश्नों में से किसी किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर संस्कृत में लिखिए। ख देखिए, पहला है पिता कस्मात् उच्चतर अस्ति, दूसरा है गृहे सतः मित्रम किम अस्ति, तीसरा है लोभन की वर्धते, चौथा है दुर्मुख ह क आसीत, पांचवा है ग्रामीणान कह उपसाहत उपाहसत। प्रश्न आठ देखते हैं, प्रश्न आठ का क है करुण अथवा हास्य रस का स्थायी भाव और परिभाषा बताइए। आठवां का ख है उपमा अथवा रूपक अलंकार की परिभाषा देते हुए उदाहरण बताइए। प्रश्न आठ का ग सोरठा अथवा रोला छंद की परिभाषा देते हुए उदाहरण बताइए। प्रश्न नौ का क है निम्नलिखित उपसर्गों में से किन्हीं तीन के मेल से एक एक शब्द बनाइए। जैसे यहाँ पे पहला दिया है सु, दूसरा है प्रति, तीसरा है प्रति, दूसरा प्र है और तीसरा प्रति है, और चौथा उप, और पांचवा नीर, और छठवां है अभि। ठीक है, नौवा का ख है निम्नलिखित में से किन्हीं दो प्रत्ययों के प्रयोगों से एक एक शब्द बनाइए। पहला है ना, दूसरा है पन, तीसरा है इक, चौथा है ईय। नौवा का ग है निम्नलिखित में से किन्हीं दो का समास विग्रह कीजिए तथा समास का नाम बताइए। पहला है राधा कृष्ण, दूसरा है सप्त धान्य, तीसरा है चौराहा।
और पांचवा है उत्थान पतन। नौवां का घ, निम्नलिखित में से किन्हीं दो शब्दों का तत्सम रूप लिखिए। पहला है घर, दूसरा मानुष, तीसरा है गांव, चौथा है चांद। नौवां का अंग है, निम्नलिखित में से किन्हीं दो शब्दों के दो दो पर्यायवाची लिखिए। पहला ईश्वर, दूसरा कमल, तीसरा फूल, चौथा जंगल। प्रश्न दस देखते हैं। प्रश्न दस है आपका, निम्नलिखित शब्दों में से किन्हीं किन्हीं दो का संधि विच्छेद कीजिए और संधि का नाम लिखिए। पहला है प्रत्युत्तरतम, दूसरा है स्वागतम, तीसरा है इत्यादि, चौथा है लाकृति। दसवां का ख है, निम्नलिखित शब्दों की चतुर्थी विभक्ति। निम्नलिखित में से किसी एक धातु का लकार पुरुष वचन। यहाँ पे देखिए थोड़ा दसवां का ख देखते हैं। निम्नलिखित शब्दों की चतुर्थी विभक्ति एवं द्विवचन का रूप लिखिए। पहला है मधु अथवा नदी, दूसरा है फल अथवा मति। दसवां का ग है, निम्नलिखित शब्दों में से किसी एक धातु लकार पुरुष तथा वचन का उल्लेख लिख कीजिए। तो पहला है ग का अहसम, दूसरा है पठाव, तीसरा है हसी हथ। ठीक है, दसवां का घ, निम्नलिखित में से किन्हीं दो वाक्यों का संस्कृत में अनुवाद कीजिए। पहला है प्रयाग गंगा तट पर स्थित है। दूसरा देखते हैं, दूसरा इसमें है तुम दोनों क्या करते हो। तीसरा है विद्या विनय से बढ़ती है। चौथा गंगा भारत की पवित्र नदी है। पांचवा हमें माता पिता की सेवा करनी चाहिए। प्रश्न नंबर ग्यारह, निम्नलिखित विषयों में से किसी एक विषय पर निबंध लिखिए। पहला स्वास्थ्य और शिक्षा, दूसरा है पर्यावरण प्रदूषण, तीसरा है वन महोत्सव, चौथा है साहित्य और समाज। प्रश्न बारह में आपको लिखना है अपने जिले से खंड काव्य, जैसे यहाँ पे अपने पठित खंड काव्य के आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों में किसी एक का उत्तर दीजिए। तो यहाँ पे देखिए बहुत ढेर सारे दिए गए हैं खंड काव्य, क ख ग घ। तो जैसे मैं मिर्ज़ापुर का बता देता हूँ, मिर्ज़ापुर में आपको मेवाड़ मुकुट आता है और ज्योति जवाहर खंड काव्य। तो यहाँ पे देखिए ज्योति जवाहर ख है, तो यहाँ पे आपको जैसे क्वेश्चन आ रहा है ज्योति जवाहर खंड काव्य का कथा सागर संक्षेप में लिखिए, अथवा ज्योति जवाहर खंड काव्य के आधार पर जवाहरलाल नेहरू का चरित्र चित्रण विशेषताएं संक्षेप में लिखिए। तो अपने जिले का देख लीजिएगा, इसमें से कौन सा होगा उसी को आप लोग याद करिएगा। तो और लास्ट में मैं बताना चाहता हूँ, इसका pdf लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, वहाँ से आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही। Power Education Point, धन्यवाद।